और लोकसभाद चुनाओ प्रचार की बीच कॉंग्रिस छोड़ने वाले महराश्ट्री के दिगज नेता संजन इरूपम ने गांधी परिवार पर सबर्दस हमला बोला है उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस में पाँच पावर सेंटर बन गए हैं इनमें सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी का नाम शामिल है उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस पार्टी वेचारिक रूप से बिखड़ चुकी है और दिशाहीन हो चुकी है कॉंग्रिस पार्टी में इस समय टकराव चल रहा है यह उनकी तरफ से कहा गया यह बड़ी खबर आपको बता रहें लोकसभा चनाव प्रचार के बीच में कॉंग्रिस छोड़ने वाले महराश्टर के दिगज हैं नेता संजे निरूपम उन्होंने गांधी परिवार पर एक बहुत बड़ा प्रहार कर दिया है उनकी तरफ से यह कहा गया कि कॉंग्रिस में इस वक्त पाँच पावर सेंटर बने हुए है और इतना ही नहीं उन्होंने नाम लेकर बकाईदा सोन्या गांधी पर राहूल गांधी पर प्रयंका गांधी पर निशाना साधा और आगे ये भी कहा कि वैचारी क्रूप से बिखड़ चुकी है कॉंग्रिस पाटी वही कॉंग्रिस ठोड़ने के बाद संजे निरूपम ने नियू जेटी इन इंडिया से खास बातचीत की है और अपने आगे के प्लान के बारे में जानकारी दे कि राजनीति केरियर काफी लंबा रहा है आपका और ये पर सबको पता है कि आप भर पर तो नहीं बैठने वाले तो ऐसे में आगे का क्या इस्टेप रहने वाला है और चर्चा ऐसी भी है कि सिउसेना सिंदेगट के साथ आपके चर्चा हुई है और आप वहीं जा रहे है आगे क्या करना है मैं बताओंगा लेकिन अभी आने वाले चार-पांच जिनों तक कोई फैसला नहीं करना है और जब नवरातरी शुरू होगी तो उसके बाद एक फंग पैकरेंगा क्या आज आप आजादिक साथ मोदीजी को भारे में तो कुछ बोल सकते हैं सबसे जादा λोक प्रिये नेता है इस बात से तो आप इंकार नहीं और श्रिवसे नाश्चिंदे गुटके नेता क्रिशना हेग्डे ने संज निरूपम पर पूछे गए सवाल पर क्या कहा ये भी सब पर्टी प्रवक्ता के सबसे अगर मुझे पूछते हैं तो मैं कह सकता हूँ कि हमारी मुक्यनेता एकनाशिंदे जी ने लेंगे अगर व्यक्तिगत आप मुझे पूछते हो कि उसका मैं स्वागत करूँगा तो व्यक्तिगत मैं उसका स्वागत नहीं करूँगा क्योंकि हमेशा जो भी पार्टी में रहे हैं उन्होंने वो पार्टी में न्यूसंस क्रियेट किया है और जैसे जैसे पहले चरण के मतदान की तारीख नजदीक आ रही है कॉंग्रिस में इस्तिफा देने की लगराय की होर सी मच गई है अब सवाल उठ रहे हैं कि राहूल गांधी पहले कॉंग्रिस को बचाएंगे या फिर इंडिया गठबंदन से मोधी सरकार को टक कर देंगे चाहता हूँ कि मैं देश के विकास, देश की तर्की के लिए बारती जन्ता पार्टी जुड़ा हूँ और मैं इसके लिए लोगवा बहला कर जा हूँ कॉंग्रिस पार्टी टेकल करने में नहीं नहीं बड़े गैप उसके अंदर आ रहे है मैंने रात को दस बच के चालिस मिनट पर खडगे जी को अपना इस्तिफा भेज भे दिया था लोगसबा चुनाव दो हजार चौवीज की पूरी तस्वीर को इन दो तस्वीरों से समझा जा सकता है इस वक्त कॉंग्रेस समेथ सभी विपक्षी गलों में इस्तिफा देने की होड मची हुई है पहली तस्वीर में बीजेपी में शामिल हुए कॉंग्रेस में रहे वो दिकज नेता हैं जो कभी राहूल गांथी के हर आदेश पर बीजेपी से भिड़ने को तयार रहते थे लेकिन महज एक साल के अंदर ही देश भर में कॉंग्रेस के कई दिकज नेता कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हो चुके हैं पिछले दो दिन में कॉंग्रेस के तीन बड़े नेता इस्तीफा दे चुके हैं जिसमें दो कॉंग्रेसी नेताओं ने बीजेपी जोईन भी कर ली है। बॉकसर विजेंदर और गौरव वललब ने कमल का दामन थाम लिया है। जबकि संजे नेरुपम ने कॉंग्रेस से इस्तीफा देने के बाद अब कॉंग्रेस राहुल सूनिया और खरगे पर भढ़क रहे हैं। कुल मिलाकर सवाल उठ रहे हैं कि आखर कॉंग्रेस में इस्तीफा देने की होड क्यों मची हुई है। क्या कॉंग्रेस में रहे नेताओं को कॉंग्रेस के अंदर गुटबाजी, लेडर्शिप की कमी और दिशाहिन राजनीती ने इस्तीफा देने के लिए मजबूर किया है। कॉंग्रेस के राहुल गांधी जब भारे जोडो न्याये यात्रा कर रहे थे। तो उस वक्त कॉंग्रेस के कई दिगज नेता हाथ का साथ छोड़ कर कमल का दामन ठाम रहे थे। जिस वक्त राहुल गांधी दाबा कर रहे थे कि इंडिया गटबंधन में शामिल 27 दल मिलकर बीजेपी को 24 के लोकसवा चुनावब में हरा दें। उस वक्त 20-40 साल पुराने कॉंग्रेसी नेता इस्तिफा दे कर बीजेपी में जा रहे थे। जरा देखी अब तक कॉंग्रेस से कौन-कौन बड़े चेहरे इस्तिफा दे चुके हैं और बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। कॉंग्रेस में भगदर बीजेपी में हाउस फुल। कॉंग्रेस से इस्तिफा दे कर गौरव वल्लब, अनिल शर्म, विजेंदर सिंग, बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। मार्च दो हजार चौबीस में नवीम जिंदर, रवनीत सिंग बिट्टू, परवीत कौर, सुरेश पचौरिक बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। जबकि फरवरी दो हजार चौबीस में कॉंग्रेस से इस्तिफा दे कर अशोक चबवान बीजेपी में शामिल हुए। तरव बीजेपी में हाउसफुल जैसी स्थिती हो गई है। इधर बीजेपी दावा कर रही है कि विपक्ष के पास ना तो मुद्दा और ना ही दिशा है। पीम मोदी दावा कर रहे हैं कि 10 साल में उनकी सरकार ने जनता को सेब ट्रेलर दिखाया है। अभी पिक्चर तो बाती है। बीजेपी के दावो में इसलिए भी दम नजर आता है। क्योंकि रिसेर्च में दावा किया गया है कि बीजेपी ने विपक्षी दल के नेता और कारेकरताओं को बहुत बड़ी संख्या में शामिल किया है। विपक्षी दलों के 80,000 नेता और कारेकरता बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। आजस्थान में 1000 से अधिक कारेकरता और बड़े नेता बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। 24 के लोकसभाद चुनाओं में विपक्ष पियम मोदी का मुकाबला कैसे करेगा। आजस्थान में शामिल हो चुके हैं। आजस्थान में शामिल हो चुके हैं। आजस्थान में शामिल हो चुके हैं।